How to fix Android copy paste not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, यदि आपके जो डिवाइस है उसमें कॉपी पेस्ट का जो फ्यूचर है वो काम नहीं कर रहा है तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर कभी-कभी क्या हो जाता है, कॉपी पेस्ट का फ्यूचर पूरा बंद हो जाते हैं, ठीक है। हम दोस्तों यहाँ पर कॉपी पेस्ट जो है यूज़ ही नहीं कर पाते। तो यदि आपको भी इस तरह का कोई भी इशू है, कोई भी प्रॉब्लम है, वीडियो को अंत तक देखें, सॉल्यूशन को फॉलो करें, आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस देने वाला हूँ आज के इस वीडियो पर, और दोस्तों उसको आप ध्यान से सुनिएगा, आपका जो प्रॉब्लम है डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ दोस्तों bell icon को भी क्लिक जरूर कर दीजिएगा। यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है, और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों हमें यहाँ पर देखना है हमारे, आ, यहाँ पर दोस्तों डिवाइस पे एप्लीकेशंस कौन सा कौन सा इंस्टॉल किया हुआ है, ठीक है। तो हमें दोस्तों एक बार सेटिंग पर भी जाना है। सेटिंग पर जाके दोस्तों अबाउट फ़ोन को ओपन करना है। अबाउट फ़ोन ओपन करने के साथ ही साथ आप यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके जो आपका स्टोरेज है उसमें क्लिक करें। स्टोरेज पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर कैश डेटा का ऑप्शन दिखाई देगा, ठीक है। तो कैश डेटा पर जाके आपको कैश डेटा जो है उसको क्लियर कर देना है। तो कैश डेटा को यहाँ पर क्लियर करने के बाद आपका जो, आ, यहाँ पर दोस्तों बैक बटन है उसको क्लिक कीजिए, ठीक है। कैश डेटा कैसे क्लियर करना है दोस्तों, वो आपको सिंपली कैश डेटा पर क्लिक कर देना है, वो क्लियर हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको चेक करना है आपके मोबाइल पे कोई भी बैड एप्लीकेशन इंस्टॉल किया हुआ है या नहीं है। यदि कोई बैड एप्लीकेशन इंस्टॉल आपने कर रखा है तो वो आपके डिवाइस को यहाँ पर डैमेज कर सकते हैं, ठीक है। अंदर अंदर वो डैमेज कर देगा। तो बैड एप्लीकेशंस वो होते हैं जो आप ब्राउज़र से इंस्टॉल करते हैं, जैसे कि क्रोम ब्राउज़र से, ओपेरा से, तो आप उनके डाउनलोड लिस्ट पर जाके एक बार चेक करें। यदि कोई भी चीज़ आपने इंस्टॉल डाउनलोड कर रखा है उनको डिलीट कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों डिवाइस को एक बार रिस्टार्ट करके एक बार चेक करके देखें, प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। यदि इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है। यदि दोबारा से आपको प्रॉब्लम आ रहा है वही चीज़, तो दोस्तों आप जाइए अपने अबाउट फ़ोन पे। अबाउट फ़ोन पर जाने के बाद दोस्तों आपको सॉफ्टवेयर अपडेट कर देना है, ठीक है। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के साथ ही साथ जब आप इंस्टॉल कर लोगे अपने सॉफ्टवेयर को अपने डिवाइस के साथ, तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो बस आपको ये प्रोसेस फॉलो करना है। और उसके बाद बाय एनी चांस आपको यदि दोबारा से प्रॉब्लम आ जाते हैं तो दोस्तों आपको जाना है अबाउट फ़ोन पर, और उसके बाद दोस्तों बैकअप एंड रीसेट का फीचर इस्तेमाल कर लीजिए।
बैकअप एंड रीसेट पर जाइए और दोस्तों यहाँ पर आप इरेज ऑल डेटा कर दीजिएगा, ठीक है। इरेज ऑल डेटा करने के बाद आपका जो कॉपी पेस्ट का प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाएगा। तो बस दोस्तों यही सब सॉल्यूशंस है इसके रिगार्डिंग पर और इसके मदद से आप कॉपी पेस्ट का प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। या तो फिर दोस्तों आप कोई एप्लीकेशन ले सकते हैं यहाँ पर कॉपी पेस्ट के लिए, जैसे कि यूनिवर्सल कॉपी, ठीक है। यूनिवर्सल कॉपी दोस्तों आपको हर जगह पे कॉपी पेस्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। तो आप उसमें जाके भी कॉपी कर सकते हैं और पेस्ट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, यदि कॉपी पेस्ट जो है काम करना बंद कर देता है किसी भी नॉर्मल डिवाइस पर, तो आप दोस्तों यहाँ पर एंड्रॉयड रूटर को लेके आप रूट कर सकते हैं अपने डिवाइस को, ठीक है। यदि आप रूटेड डिवाइस यूज़ करना चाहते हैं तो आप ये भी कर सकते हैं, ठीक है। मोबाइल को यदि आप रूट कर देते तो दोस्तों उससे भी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। लेकिन दोस्तों मुझे पता है कि कई लोग जो है मोबाइल को रूट करके यूज़ करना नहीं चाहते हैं, ठीक है। तो मुझे भी दोस्तों इतना पसंद नहीं है मोबाइल रूट करके यूज़ करना, तो आपके ऊपर में दोस्तों है। तो जो भी सॉल्यूशन मैंने दिया है आप उसको फॉलो कर सकते हैं या तो फिर आप डिवाइस को रूट करके डायरेक्टली फिक्स कर सकते हैं अपना प्रॉब्लम को। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको जो है वीडियो यहाँ पर पसंद जरूर आया होगा। Thanks for watching.